गुड मॉर्निंग दोस्तों, आज हम लोग एनएसई के वेबसाइट में चल के वहाँ जाकर देखते हैं कि कौन ऐसा स्टॉक है जो स्प्लिट दे रहा है। और उसके बारे में मैं आपको बताना चाहता हूँ कि वो स्टॉक जो पाँच रुपये में 21 फरवरी 2021 को, यानी फरवरी के महीना था 2021 में लोएस्ट जो था पाँच रुपये का था, और वही आज फरवरी के महीने में मालूम है आपको कितना लगाया था, दो सौ चार रुपये का हाई लगा करके फिर अभी फिफ्टी परसेंट में डिस्काउंट पे मिल रहा है एक सौ, एक सौ दो, एक सौ पाँच, एक सौ बारह रुपये तक गया है दोस्तों। इस गिरावट में क्या ऐसी कंपनी के ऊपर हमें ध्यान रखना चाहिए या नहीं रखना चाहिए? बिल्कुल हमें, और इसमें अभी कॉर्पोरेट एक्शन भी लिया जा रहा है दोस्तों। जी हाँ, जिसकी हम बात कर रहे हैं वो Brightcom ग्रुप लिमिटेड लिमिटेड दोस्तों, उसके लिए उसने, उसके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने अब तक 16 मार्च को बोनस देने का, और वो भी कौन सा, टू इस टू थ्री का। टू इस टू थ्री का मतलब होता है कि हर तीन पे आपको दो शेयर बोनस दिया जाएगा दोस्तों। क्या ऐसी कंपनी को हमको छोड़ देना चाहिए? मुझे ऐसा लगता है कि मैंने तो खुद एक सौ, दो सौ, दो सौ के एक सौ अट्ठानबे में जाके बेचा था और मैंने इसको लिया था सतहत्तर रुपये में। दोस्तों आपको याद होगा, मैंने अपने, अगर आपने वीडियो नहीं देखा है उस वीडियो को आप जाकर चेक कीजिए, देखिए, और आपको ये सही करेक्ट इन्फॉर्मेशन मिल रहा है कि नहीं मिला। सतहत्तर मैंने खरीदा था और एक सौ अट्ठानबे एक या दो सौ के आसपास मैंने जाके उसको बेच करके वापस अभी फिर अभी प्रॉफिट बुक कर चुका था। जब मैंने बोला था प्रॉफिट बुक करो, प्रॉफिट बुक करो, प्रॉफिट बुक करो, और आपने बुक किया था या नहीं किया था? जी हाँ दोस्तों, हम चलते हैं क्विकली। अभी एक सौ उन्नीस रुपये में आप मेरे डैशबोर्ड पे, आप स्क्रीन पे आइए, आपको ये दिखेगा एक सौ उन्नीस रुपये का आज ट्रेड हो रहा है। लेकिन जिस दिन मार्केट सबसे ज़्यादा गिरावट हुई थी पुतिन सनकी की वजह से जो अटैक होना था यूक्रेन पर, उस दिन आप जाके देखो, आप ग्राफ चेक करो, वहाँ पे आपको मिलेगा। उस दिन मैंने फ्रेश बाई किया था दोस्तों। मैंने कहा था कि प्रॉफिट बुक करो, प्रॉफिट बुक करो, और प्रॉफिट बुक कर लिया है। तो अब, अब अपना एंजॉय करो और खुशियाँ मनाओ, अपना झोली भरो ऐसे स्टॉक्स पे जो आपको बोनस भी देने वाला है। जी हाँ दोस्तों, इस बोनस को आप लेके क्या करेंगे या नहीं करेंगे, परचेज करेंगे। Before any investment you must consult your financial adviser, without his consent you should not go for any investment. जी हाँ दोस्तों, जो बात मैं आपको कही वो बात आप यहाँ पे देखिए, 24 फरवरी 2021 को आपका पाँच रुपये अड़सठ पैसा था और वहीं पे 24 दिसंबर को आपको दो सौ चार रुपये था, दो सौ चार रुपये दोस्तों। तो आपने इस अपॉर्चुनिटी को मिस किया है तो कमेंट कीजिए, अगर इस अपॉर्चुनिटी को अवेल किया है तो उसको भी आप नोट कीजिए और कमेंट कीजिए कि आपने कितना प्रॉफिट बुक किया है इस साल इस Brightcom ग्रुप में। आपको बता रहा हूँ दोस्तों, पाँच रुपये का स्टॉक्स, पाँच रुपये का स्टॉक आपको कहाँ से कहाँ पहुँचा था। आपको पाँच रुपये का स्टॉक जब अगर दो, दो सौ चार रुपये गया, आपने अगर एक सौ अट्ठानबे या दो सौ में भी अगर प्रॉफिट बुक किया होता तो आपको मालूम है आपका परसेंटेज कितना होता है। जी हाँ दोस्तों, चलिए उस परसेंटेज को हमको कैलकुलेट आपको इसी स्क्रीन में मैं कर रहा हूँ। पाँच रुपये का स्टॉक दो सौ रुपये में आपने बेच दिया तो फ़ायदा कितना हुआ आप हमको कैलकुलेट करके बताइए। मैं लमसम मान के चल रहा हूँ कि मुझे दो सौ रुपये का प्रॉफिट हुआ एक स्टॉक से। अगर आपने यहाँ पे दस दस हज़ार शेयर लिए होते तो आज करोड़पति आप होते। हम दस हज़ार नहीं कह रहे, मैं एक हज़ार पे ही कह रहा हूँ कि एक हज़ार में आपका इन्वेस्टमेंट कितना था मेरे दोस्तों? पाँच हज़ार, सिर्फ सिर्फ पाँच हज़ार रुपये आपने इन्वेस्ट किया होता, वो पाँच हज़ार आपका कितना गुना होता? दो सौ गुना पाँच हज़ार करेंगे तो five K, it will be now how much, tell me comment section में। स्टॉप कीजिए वीडियो को और कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ताकि इसी तरह का अपडेटेड इन्फॉर्मेशन सबसे पहले आपको एग्जैक्टली वही इन्फॉर्मेशन मिलेगा जो आप चाहते हैं। और कमेंट करके बताइए कि कौन से ऐसे स्टॉक्स के ऊपर वीडियो बने ताकि अपडेटेड सारी इन्फॉर्मेशन आपको, मैं आपको जो दिखा रहा हूँ अभी आज दोस्तों नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के वेबसाइट पे, जहाँ पर आपको सही इन्फॉर्मेशन सबसे पहले वहाँ से आप चेक कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, और वो मैं अभी बताऊँगा, वीडियो में आप बने रहें। क्या इन्फॉर्मेशन देने से आपको क्या अच्छा होता है, क्या ख़राब होता है, वो सारी चीज़ें आपको इसी चैनल में आपको सबसे पहले मिलता है दोस्तों। अगर आप, मैंने विप्रो के बारे में आपको बोला था, विप्रो आपने परचेस किया नहीं किया, मेरे क्लोज ग्रुप वाले लोग परचेस कर चुके हैं और वो इंतज़ार में हैं कि वो twenty percent to twenty eight percent का जो गिरावट है, उस गिरावट का फ़ायदा वो ले रहे हैं। आपने लिया है कि नहीं लिया है? जी हाँ दोस्तों, ज़रूर आप उसको देखिए। यही मैं कहना चाह रहा हूँ कि आज Brightcomp ग्रुप का भी देख लो, Brightcomp ग्रुप का ये हो गया रिकॉर्ड डेट आपका 16 मार्च। देखो 16 मार्च में लिमिटेड हैज़, और वो मैं पीडीएफ में आपको लेके चलता हूँ। उस पीडीएफ में वीडियो लंबा हो जाए उसकी फ़िक्र मत करो दोस्तों, लेकिन कंप्लीट इन्फॉर्मेशन स्किप करके भी नहीं देखना, ताकि मैं बीच में अलग-अलग अभी Penny stocks की भी बात करूंगा। दो ऐसे Penny stocks, जिस Penny stocks की बात मैं अभी आज आपको दिखा रहा हूं, पाँच रुपये से दो सौ रुपये गया हुआ था। आपने कहाँ पे प्रॉफिट किया? दो सौ, दो हज़ार नहीं दो सौ, उस दो सौ इस Penny stocks के ऊपर हमारी भी आपने देखा होगा अभी सिंटेक्स चल रहा है, सिंटेक्स इंडस्ट्रीज़ का, जिसमें रिलायंस मुकेश अंबानी ने अपना पैसा इसमें स्टेक किया है। आप उसको परचेस कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं? सिंटेक्स अट्ठारह रुपये चला गया था दोस्तों, उस अट्ठारह रुपये का भी शेयर नौ रुपये में मिल रहा है। आप बाय किए या नहीं किए मुझे ज़रूर कमेंट में बताइए। आपने लॉयड स्टील्स आपने लिया या नहीं लिया? मैंने एक रुपये के नीचे में परचेस किया था, मेरा एवरेज प्राइस पाँच हज़ार शेयर्स मैंने लिया था और average price was one rupees only. और आपको जान के हैरानी होगी कि मैंने बाईस रुपये पचहत्तर पैसे में जाके अपना प्रॉफिट बुक किया था और मुझे एवरेज प्राइस में आप, आप इसको कैलकुलेट करो कि मुझे कितना प्रॉफिट हुआ है और अभी वो मार्केट में कितना में मिल रहा है दोस्तों। जी हाँ, आपको जान के और उससे ज़्यादा ताज्जुब होगा कि बारह रुपये पैंसठ पैसे में जा कर के रिवर्स किया था और मैंने उस प्रॉफिट बुक जो मैंने किया था उसका प्रॉफिट बुक करने का वही पैसा मैंने बारह रुपये पैंसठ पैसे, चौदह रुपया अस्सी पैसे, चौदह रुपये पचासी पैसे में भी लगाया हुआ हूँ दोस्तों। आधा पैसा यहाँ लगाया है और अभी इसमें लगाया हुआ हूँ फ्रेश उसी प्रॉफिट बुकिंग के से। मैं अपना पैसा अभी नहीं लगा रहा हूँ, उसी पैसे से लगा रहा हूँ। और फिर से गिरावट का मैं इंतज़ार कर रहा हूँ। अच्छा ऊपर भाग जाएगा तो खुशी की बात है, अगर नीचे भागेगा तो मैं एक लॉट और और मैं अगर ये पाँच रुपये के आसपास पहुँचता है, सात रुपये भी पहुँचता है तो दोस्तों पागलों की तरह आप खरीद लो, क्योंकि इसमें बड़े बड़े कंपनीज भी अपना स्टेक लगा चुका है। सिर्फ स्टील का मैन्युफैक्चरिंग नहीं कर रहा है, ये इक्विपमेंट भी बना रहा है, इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर का, इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर का दोस्तों पैसे बनाने के आपके लिए क्रेज़ भी होना चाहिए। मैंने विकास लाइफ केयर में पैसे लगाया था ऐसे ही और मुझे लॉस हुआ था, मैं लॉस को बर्दाश्त किया था और मैंने इसको एवरेज एवरेज किया। मैंने मालूम है कितने में, दो रुपये अस्सी पैसे में। एक बार सोलह रुपये, सत्रह रुपये, अठारह रुपये में मैंने वहाँ पे ख़रीदा था। लॉस ग्यारह रुपये, बारह रुपये में आके एक बार परचेज़ किया एक लॉट, नीचे गिरा, मैं तो सोचा कि एग्जिट कर लूँगा, मैं एग्जिट नहीं किया था। फिर मैंने एवरेज आउट किया था पाँच रुपये साठ पैसे सब अमाउंट में। उसके बाद फिर मैंने विकास लाइफ केयर, चूँकि उसका बिजनेस मुझे समझ में आ रहा है, मैंने तीन साल के लिए पाँच हज़ार शेयर ले ले के रखा हुआ हूँ दोस्तों। अब तक जो एवरेज हो चुका है मेरा पाँच हज़ार के आसपास मेरा शेयर है। उस शेयर्स को मैं अभी बेचूंगा नहीं, मैं तीन साल का टाइम पीरियड लिया हूँ। तीन साल के बाद पैसे मेरे डूबते हैं तो भी मैं एग्जिट करूँगा, अगर ऊपर उठते हैं तो मैं फिर सोचूंगा कि मुझे क्या करना है। पाँच हज़ार शेयर्स अभी मैंने फिर से दो रुपये अस्सी पैसे जब किया था, एक रुपये अस्सी पैसा किया था बाय बैक, उसका जो राइट इशू आया था मैंने उस पर अप्लाई किया था, उसमें मुझे बारह सौ पंद्रह सौ शेयर्स उसमें मिले थे बाय बैक राइट इशूज़ में। उसके अलावा भी मैं एक रुपये अस्सी पैसा जिस दिन का लो लगाया था उस दिन मैंने फ्रेश मैंने तीन हज़ार अलग से दूसरे डीमैट अकाउंट में मैंने परचेज़ किया है। तो टोटल मेरे पास टेन थाउजेंड शेयर्स प्लस में है, वो भी विकास लाइफ केयर में तीन साल के मैंने छोड़ दिया है। चल गया तो चांद तक, नहीं तो शाम तक। That's it, no more question, no more queries, no more frustration. Market गिरेगा वही मार्केट उठेगा। वीडियो मैंने बनाया है दोस्तों आपके लिए। 2002 के जितने स्टॉक्स हैं, बजाज फिनसर्व हो, TCS, Infosys, Reliance, Bajaj, Hind, HDFC life, HDFC bank, ये सारे स्टॉक्स तीस रुपये, पचास रुपये, बीस रुपये, अठारह रुपये, आठ रुपये के शेयर्स थे। आज 2022 में 20 साल के बाद आप देखो, वो वीडियो आपने नहीं देखा है, वो वीडियो ज़रूर देखिए और आपको इंस्पिरेशन मिलेगा कि मार्केट जब हाई होता है तो हाई रहेगा, ऐसा कुछ नहीं है। कभी आपको कुछ ना कुछ बहाना चाहिए। 2002 से अगर 2022 तक आप स्टडी करते हैं, just search out and Google it कि कितने बार marketcrash हुआ है दोस्तों। उस marketcrash में अगर आप देखेंगे तो आपको ये पता चलेगा कि मार्केट कई बार गिरा है। 2008 में गिरा है, 2012 में गिरा है, 2016 में गिरा है, बीच में 2020 में पाँच बार गिरा है। और उसमें आपको मालूम है 12,000 का यानी निफ्टी फिफ्टी बारह हज़ार इंडेक्स था, बारह हज़ार, twelve thousand that the index was.
trading at the time, and the day 20th of March 2020, it goes down and down and down and down, down and down, 50%, around 40%, almost 50%. It was somewhere in the fourth 46% market was crashed because of the COVID-19, and it was in the within the 1 week time. And that time whoever had invested, those people, they are now, now the, the billionaires of the Indian stock market. Rakesh Jhunjhunwala ले लो, विजय केडिया ले लो, डोली खन्ना ले लो, कोई से भी ले लो, आशीष कोचर ले लो, ये those people, they all are the mad people, they made money in millions, in millions. Rakesh Jhunjhunwala ने तो टाइटन के 5% उसने अपना स्टॉक वहाँ से निकाल करके दोनों वाइफ एंड रेखा झुनझुनवाला, राकेश झुनझुनवाला दोनों ने निकाल के वापस उसने किस में खर्च परचेज किया था दोस्तों, आपको याद है? Tata Motors, Tata Motors, Tata Motors, it was the time only 66 पर शेयर, और 66 का उसने 96 90 रुपीज़ में जाके परचेज किया था, 5% of the total share holding pattern. और आप जानते हो कितना में अभी Tata Motors? 500, 5 times within a span of one and half year. मैंने टाटा मोटर्स का डीवीआर लिया था, और डीवीआर क्यों लिया था वीडियो बना करके मैं बताऊंगा, आप कमेंट कीजिए what is the difference between a Tata Motors share and Tata Motors DVR shares. Difference आपको पता चलेगा। वोटिंग राइट्स है आपको या नहीं है, रिटेल इन्वेस्टर्स को उसका ज़रा भी फ़र्क नहीं पड़ता। फ़र्क क्या पड़ता है, वोटिंग राइट्स तो आपका राइट का कोई भी काउंट नहीं होता है वोट करने का। तो मैं क्यों अपना पैसा, जब आप किसी भी स्टॉक्स में लगाते हैं तो डिविडेंड मिलता है, लेकिन वोटिंग राइट्स की वजह से थोड़े से आपको कम मिलते हैं। वहीं पे डीवीआर जो होता है, यूएस मार्केट में डीवीआर जो, जो कॉन्सेप्ट है, they are doing very well, और वहाँ पे आपको मिलता है उसका बेनिफिट वोटिंग राइट्स के अगेंस्ट में। जब आप वोटिंग राइट्स देते हो तो बेनिफिट नहीं मिलता, लेकिन जब वोटिंग राइट्स नहीं होता है तो आपको कंपनी वो आपको ज़रा सा बेनिफिट देती है, उसी बेनिफिट के लिए कुछ ना कुछ मिलता है। दोस्तों अब मैंने आपको कैलकुलेट करने के लिए क्या बोला था, आपने कैलकुलेट किया कि नहीं किया? पाँच रुपये से दो सौ रुपये जो गया था Brightcom ग्रुप का जो प्राइस एक शेयर का, तो वो कितना परसेंट हुआ है दोस्तों? जी हाँ, आप कैलकुलेट करेंगे तो आप सर पकड़ के बैठ जाओगे, और वो हुआ था चार सौ, चार हज़ार परसेंट, चार सौ नहीं, चार हज़ार परसेंट। एक शेयर आपने लिया था तो वो शेयर आपको चार हज़ार परसेंट गुना करके दिया, चार हज़ार गुना हो गया दोस्तों। इसको बोलते हैं power of investing, power of investing. छोटे कंपनी, बड़ी कंपनी, तो सारी कंपनीज Penny स्टॉक में नहीं जाता है, लेकिन हिम्मत करना पड़ता है, जैसे मैंने विकास केयर में भी किया हुआ हूँ, और दूसरा मैंने किया हुआ है लिलॉयड स्टील्स में किया हुआ है, इन्वेंचर ग्रोथ में किया हुआ है, यामिनी इन्वेस्टमेंट में मैंने किया हुआ है। उसी तरह से छोटे-छोटे आपको एम पी एस इन्फोटेक्निक्स विशेष इन्फो इन्फोटेक्निक्स, विशेष इन्फोटेक, उसमें मैंने किया हुआ है दोस्तों। आपको मैंने परचेज बी एल एस इन्फॉर्मेटिक्स, उसमें मैंने परचेज ऑर्डर दिया, नहीं मिला, नहीं मिला, मैंने लास्ट में छोड़ दिया। अब वो जब नीचे आएगा तब परचेज करूँगा, उसको अभी छोड़ देता हूँ दोस्तों। पचहत्तर पैसे, सत्तर साठ पैसे का बी एल एस इन्फोटेक ने अभी साढ़े तीन रुपये में पड़ रहा पहुँच गया दोस्तों। कितना परसेंटेज गुना हुआ ये आप चेक करके बताइए। इसलिए बोलता हूँ कि वीडियो को स्किप करके मैं देखिए, ये वो इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको सिर्फ Brightcomp का नहीं था, Penny stocks भी है इसमें, लार्ज स्टॉक्स भी है। विप्रो TCS को मना किया था, TCS को अभी भी मना कर रहा हूँ, दस दिन अभी परचेज नहीं करना है। मार्केट कहीं भी रहेगा TCS ज़रूर गिरेगा, उनतीस सौ के सत्ताईस सौ, अट्ठाईस सौ, उनतीस सौ, तीन हज़ार के नीचे एक बार टच करेगा दोस्तों। ये that is my confidence of research, well research. आप करते हैं क्या है, नहीं करते हैं। चलिए हम लोग क्विकली चलते हैं कि वो आपको चीज़ बताना चाहता हूँ जो आपको इंतज़ार है। जी हाँ दोस्तों, कंपनी के तरफ से बीएसई लिमिटेड को, बीएसई को और नेशनल स्टॉक एक्सचेंज को, आप स्क्रीन को आप देखो, दोनों में नोटिफाई हो चुका है और आपको क्या मिलने वाला है मेरे दोस्त। चलिए record date and you will find it out the record date, it is 16th of March 2020 as a record date, and what they will give you, two is to three. What is two is to three? In on, on every three shares if you are holding, you will get two shares of Brightcom Group Limited. Of course अगर आपको लगता है कि एक सौ बारह, एक सौ उन्नीस रुपये में मुझे परचेज करना चाहिए, मैं जहाँ के दो सौ रुपये में प्रॉफिट बुक कर चुका हूँ, सतहत्तर रुपये का लिया था मैंने और अराउंड 198, 200 में जाके मैंने सेल आउट किया था, चूँकि मार्केट का सिचुएशन मुझे मालूम हो रहा था कि कुछ भी कभी भी हो सकता है। अठारह हज़ार के ऊपर जा रहा है मार्केट, तो इस भयंकर उछाल में एक छोटा सा करेक्शन जरूर आएगा, वहाँ पे मैंने निकाल लिया था। उस पैसे को मैंने फिर से लगाया है और 119 में जब ये बोनस अनाउंसमेंट हुआ है तो इसके ऊपर भी हमारी पैनी नज़र है। देखता हूँ आप कितना लॉट लगाते हैं, कमेंट में लिखिए और मैं भी लगाता हूँ कि कितने पैसे दोनों पार्टी बनाते हैं। इसी पार्टी को लेकर के एक छोटा सा पार्टी हमारे वेब चैनल्स में शुरू होगा और आगे चलते हैं कि आपको टू इस टू थ्री और लास्ट आपको ये बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स मीटिंग हुई थी कब? जी हाँ दोस्तों, there will be equity shares held members, the recommendation of the company board directors it was on January 25 2022 और आपको ये सारी इन्फॉर्मेशन, करेक्ट इन्फॉर्मेशन मिल चुका है। आप अप्लाई कर रहे हैं दिस बोनस और नॉट, करते हैं तो बताइए, नहीं करते हैं तो बताइए। अगर वैल्यूएबल लगा ये वीडियो तो दोस्तों, यारों को, रिलेटिव्स को, सबको शेयर करो ताकि उन तक भी ये इन्फॉर्मेशन पहुंचे और सभी बेनिफिट लें। लेकिन दोस्तों कोई भी इन्वेस्टमेंट का टिप्स हमारे तरफ से नहीं। Before any investment you must consult your financial adviser so that he will give you the accurate position, accurate financial planning according to your budget, according to your capability. अगर आप मेरे कहने से या किसी यूट्यूबर कहने से अगर आप परचेस शेयर करने लगे तो नुकसान में भी आप हो सकते हैं, फ़ायदे में भी आप ही होंगे। मेरा एक रुपया भी नहीं खर्चा होना है। तो इसलिए सोचो समझो और हिम्मत करके लगा दो। 2002 का अभी वीडियो नहीं देखा है, 2022 वाला कंपैरिजन वाला वीडियो तो जाके ज़रूर देखो, आपको मिलेगा कितना बेनिफिट। वहीं पे रिलायंस इन्फोसिस करोड़ों रुपया आपको बना के दिया और डिविडेंड हर साल। अगर आपने उस वक्त में इन्फोसिस में सिर्फ 100 से लिया था 50 रुपये का शेयर, तो 5000 का इन्वेस्टमेंट वही आपको बोनस देता कितना बार, वो बोनस और स्प्लिट कितनी बार, ये सारे कैलकुलेट करोगे तो दोस्तों 100 शेयर्स पाँच पचा-, पचास पाँच हज़ार का इन्वेस्टमेंट उस टाइम का, अभी आपके पास एक लाख रुपए, एक लाख शेयर्स से भी ज़्यादा, more than 1 lakh of shares you would have in your demat account. और आपको डिविडेंड जान के हैरानी ये होगी कि एक शेयर के ऊपर कम से कम 15-17 रुपये हमको मिलता है डिविडेंड। तो 1 लाख शेयर्स आपका तो बन गया ऐसे ही मेरे दोस्त। तो 15 लाख, तो एक से 15, तो 1 लाख शेयर का 15 करके गुना कर दो मेरे दोस्तों, 15 लाख का बगैर कुछ करके आपको घर बैठे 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 मिलता है बोनस का और डिविडेंड का और स्प्लिट का फ़ायदा। इसको बोलते हैं मार्केट, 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 मार्केट बाबा। जय हिंद दोस्तों, वीडियो ख़त्म करो, आगे चलते हैं, नाश्ता पानी करते हैं।